दिल्ली के अंदर अगर हम बात करें तो इस समय सफाई यूनियन की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। छः छः महीने हो गए तनख्वाह नहीं मिल रही। हमारे बीच में राम सिंह प्रधान जी है जो कि अखिल भारतीय सफाई यूनियन के उपाध्यक्ष पद पर आसीन है। सर क्या कहेंगे, छः छः महीने वेतन नहीं?
सर इन्होंने कुछ भी नहीं, गुंडागर्दी कर रखी है। केजरीवाल जी कहते हैं बीजेपी को, बीजेपी कहती है केजरीवाल को, और हम लोग परेशान हैं।
जी।
ठेकेदारी प्रथा चला दी है, चार जोन चले गए हैं, हम लोग रात दिन भागे डोल रहे हैं और हमारे लोगों की तनख्वाहें नहीं मिल रही हैं और खाना पीना भी दुश्वार हो गया है।
जी। सफाई यूनियन की बात करें तो कांग्रेस के राज में भी परेशान, मोदी सरकार में भी परेशान, आम आदमी पार्टी में भी परेशान, खुश किससे?
मजदूर आदमी तो हमेशा परेशान ही रहा है सर, लेकिन कांग्रेस के राज में इतना है कि तनख्वाह टाइम से मिलती रही है।
तनख्वाह मिलती थी तो फिर अ, क्या नाम है, अब क्या समस्या आ रही है?
हाँ, टाइम से मिलती रही है। अब समस्या ये है कि एक तो दिल्ली के एमसीडी के तीन पार्ट हो गए हैं और दूसरी बात तीन पार्टों में जगह जगह पैसा जाने से क्या है, तीन कमिश्नर हैं, तीन डिप्टी कमिश्नर हैं, तीन मेयर हैं, तीन डिप्टी मेयर हैं।
जी। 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 जी।
ये इन लोगों की वजह से कर में एमसीडी का सत्यानाश हो रहा है। पहले एक ही मेयर होता था, एक डिप्टी मेयर होता था और एक महापौर होता था।
जी। तो अब क्या चाह रहे हो कि नगर निगम जो 2022 में होने वाले हैं वो एक एमसीडी बन जाए?
जैसे इन्होंने वादा करा था, आम आदमी पार्टी ने भी वादा करा था, बीजेपी ने भी वादा करा था कि आने वाले वक्त में हम तीनों निगमों को एक कर देंगे, लेकिन अभी तक इन्होंने एक नहीं करा।
जी। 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 जी।
और ये हमारे बदहाली का जो कारण है, ये कण में दोनों कण में सरकारें हैं।
जी। किस किस के पास दर, आप अपने मैं, क्या नाम है, मैं ये कहूँगा शिकायत लेकर के गए और किस किस ने सुना, किसने नहीं सुना?
हम सबके पास शिकायत लेके गए, लेकिन हमारी कोई सुनने वाला नहीं है।
जी।
कभी चार चार महीने हो जाते हैं, हमारा बोनस नहीं मिलता है, हमारे लिए कुछ नहीं मिलता है और उल्टे हमारे ऊपर ये निगम पार्षद ऊपर से दबाव डालते हैं और इन्होंने कहा ये जो सफाई व्यवस्था जो है, ये जो ठेकेदारी प्रथा चलाई है, ये इन्होंने चार जोन भी
जी। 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 प्रधान जी ये बताएं कि अच्छे दिन भी तो जनता को चाहिए थे।
वो लोगों की भूल थी कि अगर मैं सोचा था अच्छे दिन आएंगे, जैसे इन्होंने कहा है तो वो अच्छे दिन तो आए नहीं जी, हमारे तो बुरे दिन आ गए।
जी। जी।
हमारा हाँ जी, समाज परेशान है।
बुरे दिन आ गए। क्या कर, क्या करने वाला है इस सम, अब आने वाले समय में दिल्ली में 2022 में चुनाव होने हैं, वापसी पुनः मोदी के साथ खड़े हैं, झाड़ू के साथ खड़े हैं या वापसी कांग्रेस के साथ जाने के लिए तैयार खड़ा है?
देखो जी, जो सरकार हमारा भला करती है, जो देखो कांग्रेस के राज में तनख्वाह टाइम से मिलती रही है, थोड़ी घनी लेट हो गई है, लेकिन
जी, भला भला किसने करा? हम्म। जी। तो फिर क्यों बद, फिर फिर कांग्रेस को क्यों बदला?
कांग्रेस को बदलने में देखो पब्लिक का हाथ था, वो चाह रहे थे, हाँ, सफाई कर्मचारियों का भी हाथ था, चाह रहे थे बदलाव, लेकिन वो हमारी गलती थी कि हम बदलाव चाह रहे थे और बदलाव में बदल बदलने के चक्कर में हमारा नाश हो
जी। सफाई कर्मचारियों का भी तो हाथ था। जी। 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 दूसरी बार भी दिल्ली तीसरी बार भी दिल्ली के अंदर आप सफाई देखिए, एक एक वोट से विधायक बन जाते हैं, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल
दिल्ली के अंदर तीसरी बार आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है, तो सफाई कर्मचारियों ने भी चुना है आम आदमी पार्टी को।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। हम लोगों की
तो अब अब जब चुन लिया तो अब क्या करो ना,
नहीं, क्या करें, हमारा तो जब हमारी हमें तनख्वाह नहीं मिलेगी, हम मजदूरी करेंगे तो क्या फ़ायदा होगा?
अब तो कुछ नहीं हो सकता। जी। जी।
इक्कीस इक्कीस
अगर ठेकेदारी प्रथा की बात करें तो मोदी सरकार तो खत्म ही कर रही है ये सब चीजें, सरकारी महकमा तो खत्म ही करना चाह रहे हैं ना।
नहीं, वो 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 बात सही है, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अब ये जितने हमारे कच्चे लाखों आदमी कच्चे हैं हमारे, उनके लिए ये ठेकेदारी पे करना चाहते हैं, उनकी पेंशनें बंद कर दी हैं इन्होंने।
जी। जी। जी।
जब एक विधायक पाँच साल कर में कार्य करने के बाद पूरी ज़िंदगी पेंशन लेता है, तो हम चालीस साल कार्य करने के बाद में तो हाँ चालीस साल
जी। तो वो तो बेचारा ईमानदारी से मेहनत करता है ना। नहीं, विधायक तो ईमानदारी से मेहनत करते हैं ना।
बेईमानी तो करते हैं, कहाँ ईमानदारी तो करते हैं, और हम लोग कर में धूल कर में सौ सौ ग्राम खा जाते हैं।
क्यों?
और नहीं नहीं नहीं, वो वो कहाँ मेहनत करते हैं, वो तो और कमाई के चक्कर में लगे रहते हैं।
मतलब वो वो बेईमानी से मेहनत करते हैं।
हम लोग कर्म जी मेहनत तो हम लोग करते हैं, सौ ग्राम धूल खा जाते हैं डेली रोज, फिर भी हमारी तनख्वाह टाइम से नहीं मिलती है।
जी। अब आप लोगों ने क्या अब आप लोगों ने क्या रणनीति बनाई है?
और हमें पेंशन, हम हमें पेंशन नहीं है, उन लोगों की पेंशन है पूरे जीवन, और हमारी पेंशन नहीं है चालीस साल सेवा करने के बाद।
जी। जी।
ये कौन सा कानून है?
तो वो वो भी वो वो भी तो अट्ठारह सौ तेईस दिन मेहनत करते हैं, अट्ठारह सौ तेईस दिन मेहनत करते हैं वो विधायक जी।
तो हम हम तो चालीस साल करते हैं सर, हम तो चालीस साल करते हैं, लेकिन हमारे लिए नहीं है, हमारे लिए भी होनी चाहिए ना।
जी। जी।
और हमारे लोगों की इन्होंने पेंशनें रोक दी और अब इन्हें प्राइवेट में लेके जा रहे हैं।
अब आपका अगला कदम क्या होना है?
अगला कदम, कल हम पटपड़गंज में बहुत बड़ा प्रदर्शन कर रहे हैं और हम हड़ताल पे चले जाएंगे अगर इन्होंने हमारी नहीं सुनी तो।
हम्म। प्रदर्शन करना। जी। कई कई बार गए फिर वही बात वहीं आती है।
क्या करें अब? हमने अब हमने ये सोचा है,
हड़ताल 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 के अलावा कोई और चारा नहीं।
अब हमने सोचा है कि हम विधायकों के घर पे बैठेंगे, निगम पार्षदों के घर पे बैठेंगे, एक, एक मैं जुट बना बना के इनके घरों पे बैठेंगे, वहीं पे धरना देंगे।
जी। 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 दिल्ली का माहौल खराब करना चाह रहे हो?
नहीं, अपना कर्म जी अपनी तनख्वाह लेने के लिए हमें और इससे अलग कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि हमें तनख्वाह इनकी वजह से ये चाहेंगे तो मिलेगी, ये नहीं चाहेंगे तो नहीं मिल रही है।
जी।
निगम पार्षद विधायक नहीं चाह रहे।
कौन देना नहीं चाहता? निगम पार्षद नहीं चाहता या क्या नाम है दिल्ली का केजरीवाल नहीं देने चाहते?
नहीं तो ये, ये मेरी बात सुनो, ये तो मोदी सरकार के कर्म जी बीजेपी के हाथ में है ना।
जी।
आज तो निगम और भूखा मरने की कर्म में नौबत आ गई है, सफाई कर्मचारी आत्महत्या करेंगे जब भी राजी रहेंगे ये।
जी। तो वो तो अगर भाजपा की बात करें तो तीनों मेयर केजरीवाल के निवास पे बैठ गए।
हाँ, तो हम लोग भी ऐसे विधायकों के निगम पार्षदों के कर्म जी घर पे धरना देंगे, वहीं आत्महत्या करेंगे, क्या करेंगे? और हमारे पास क्या है? अगर अलग अलग बैठ जाते हैं तो हम एकजुट हो जाएंगे, पुलिस हमें कहना जी वो डिस्टेंसिंग के चक्कर में करना जी हाँ उसके चक्कर में हमें बंद कर देगी, फिर हम क्या करेंगे बताओ आप।
सोश, सोशल डिस्टेंस। जी। जनता से क्या अपील करेंगे और ख़ासतौर से सफाई कर्मचारियों से?
देखो मैं सबको यही अपील करना चाहता हूँ कि भाइयों सब चलो और थोड़े थोड़े करना जी सौ सौ दो दो सौ के उसमें करना जुट बना के विधायकों के और निगम पार्षदों के घर पे धरना दो और वहीं बैठ जाओ, मत उठो बिल्कुल भी, और ये पूरी सफाई व्यवस्था करना जी बंद कर दो बिल्कुल।
जी। जी। और हमारे दिल्ली के सारे विधायक और निगम पार्षदों जो ईमानदारी से काम कर रहे हैं उनके लिए क्या मैसेज देंगे?
मैं ये कहना चाहता हूँ जो निगम पार्षद विधायक सही हैं, मैं आपके माध्यम से कहना चाह रहा हूँ कुछ लोग बहुत अच्छे हैं जो गणमजी हमारा साथ देते हैं, हमसे लिपट के गणमजी हमसे प्यार करते हैं, ऐसे निगम पार्षद भी हैं, ऐसे विधायक भी हैं, लेकिन सब ऐसे नहीं हैं।
जी। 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 बिल्कुल बिल्कुल। सब ऐसे नहीं है, बहुत बढ़िया।
हाँ, मैं आपके माध्यम से ये कहना चाह रहा हूँ बहुत अच्छे लोग हैं और बहुत बुरे लोग हैं जो हमें भुखमरी के लिए कारण में उन्होंने कगार पर उतार दिया।
ये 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 थे राम सिंह प्रधान जी, जिनका दर्द आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से अब अपनी गलती को मान रहे हैं कि हाँ हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, इससे बढ़िया तो कांग्रेसी सरकार थी, कम से कम वेतन तो समय पे मिलता था। कैमरामैन मनीष के साथ राहुल शर्मा, भारत टीवी के लिए।